नमस्ते, मैं हूं जयेश दिनानी टीम Pabbly से और मैं लेकर आया हूं आप सबके लिए एक और आसान तरीका जिसकी मदद से आप आपको कोई भी फॉर्म फिल होते ही उस पर्टिकुलर क्लाइंट के WhatsApp पे एक अटैचमेंट भेज सकेंगे, वो भी ऑटोमेटिकली। तो अगर आप भी गूगल फॉर्म या उसी की टाइप की कोई ऑनलाइन फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन का उपयोग करते हुए कुछ फॉर्म के रिस्पॉन्सेज गैदर कर रहे हैं और आप चाहते हैं जब भी कोई क्लाइंट उस फॉर्म को फिल करे तो आप उनके WhatsApp पे एक अटैचमेंट सेंड कर सके, तो ऐसा करने के लिए हम क्या करते हैं, हम करते हैं एक मैनुअल प्रोसेस का उपयोग, और वो कि यूं जब भी हमारा वो फॉर्म फिल होता है उसकी डिटेल्स के बेसिस पे हम WhatsApp पे एक मैनुअल मैसेज कंपोज करते हैं और फिर भेज देते हैं उस क्लाइंट को। बट यहां पर एक प्रॉब्लम है और वो कि ये जितनी बार हमारा वो फॉर्म कोई फिल करेगा हमें है उतनी ही बार WhatsApp के द्वारा मैनुअल मैसेज कंपोज करके उनके WhatsApp पे भेजना पड़ेगा। और मेरी नजर में ये बहुत थकाऊ तो है, साथ ही साथ बहुत ही पकाऊ प्रोसेस है। पर आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास है Pabbly Connect, जो कि एक automation और इंटीग्रेशन का सॉफ्टवेयर है और आप इसकी मदद से किन्हीं दो या दो से ज्यादा एप्लीकेशंस के बीच में डेटा ट्रांसफर कर पाते हैं और वो भी बगैर किसी मैनुअल वर्क के। तो आप देखेंगे मैं कैसे Pabbly Connect का उपयोग करते हुए इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में एक automation सेटअप करूंगा। तो होगा ये, जब भी मेरा फॉर्म कोई फिल करेगा उसके ऐसे करते ही इंस्टेंटली उसके WhatsApp पे एक मैसेज चले जाएगा विद द अटैचमेंट. और खास बात बताएं क्या है, ऐसा करने के लिए मुझे नहीं जरूरत पड़ती किसी कोडिंग स्किल्स और प्रोग्रामिंग नॉलेज की। तो आप आइए मैं कैसे करता हूं ये देखिए।
तो प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप अपने ब्राउज़र पर लिखिए pabbly dot com slash connect slash और फिर एंटर कर दीजिए। ऐसे करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे, जहां पर अगर आपने पहले कभी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो प्लीज़ इस साइन अप फ्री बटन का उपयोग करते हुए फ्री में एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। और अगर आप पहले से ही हमारी सर्विसेज का उपयोग कर रहे हैं तो साइन इन पे क्लिक कीजिए। ऐसा करते ही हम आ जाएंगे Pabbly के ऑल ऐप सेक्शन पे, जहां हम करेंगे access now to Pabbly Connect. और ऐसा होते ही हम हमारे अकाउंट के डैशबोर्ड पे आ जाएंगे, जहां हम करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो और इस वर्कफ्लो को कोई नाम देंगे, for example Google forms to WhatsApp. आप इसे कोई और नाम भी दे सकते हैं। देन हम क्रिएट करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करते ही हम आ जाएंगे Pabbly Connect के ट्रिगर और एक्शन विंडो पे, जहां ट्रिगर एप्लीकेशन कहती है जब ऐसा होता है। अब क्या होता है, जब भी आप अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन में कोई डेटा रिसीव करते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, डेटा आ रहा है, तो वो क्या लाएगी हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। और ऐसा होने पे एक्शन एप्लीकेशन कहती है तो ऐसा करो कि क्या करो, जो डेटा आप रिसीव कर रहे हैं आपके ट्रिगर एप्लीकेशन में वो आप एक्शन एप्लीकेशन में ट्रांसफर कर दो। ओके, तो हमारे केस में क्या हो रहा है कि जब भी हम कोई गूगल फॉर्म रिस्पॉन्सेज के द्वारा कोई रिस्पॉन्स रिसीव कर रहे हैं तो हम चाहते हैं ऐसा होने पे ही उनके WhatsApp पे हम एक attachment with the message send कर सकें। तो उसके लिए हमारी जो ट्रिगर एप्लीकेशन है वो होगी गूगल फॉर्म्स।
और जो हमारा ट्रिगर इवेंट वो मिलेगा हमें न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड, कि जब भी कोई नया रिस्पॉन्स हमको मिले। आगे आप देख सकते हैं जैसे हमने इसको सिलेक्ट किया इसने हमको एक वेबहुक यूआरएल दे दिया है। तो भला वो किस लिए? तो जैसे कि आप जानते हैं गूगल फॉर्म्स और Pabbly Connect ये दोनों अलग-अलग एप्लीकेशन है। तो अगर हम चाहते हैं कि इन दोनों के बीच में कोई इंटीग्रेशन सेटअप हो जिसकी मदद से हम जो भी फॉर्म रिस्पॉन्स है वो अपने Pabbly Connect में कैप्चर कर सके, ताकि उसकी मदद से हम आगे जो दूसरी एप्लीकेशन हम यूज़ कर रहे हैं उसमें ये डेटा भेज सकें, तो उसके लिए हमको इस यूज़ करना पड़ेगा इस वेबहुक यूआरएल को। तो मैं सिंपली इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आप देखिएगा ये इंतज़ार करने लगेगा इस वेबहुक रिस्पॉन्स के कैप्चर होने का। तो मैं फटाफट आपको ले चलता हूँ कहाँ पे, मेरे गूगल फॉर्म्स की तरफ पे। तो ये रहा वो गूगल फॉर्म जहाँ पर मैंने ये फॉर्म क्रिएट किया है with the name digital library form. इसके अंदर मैंने कुछ फील्ड्स रखी है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और बाकी की चीज़ें। तो अब करना क्या है, ये जो हमने वेबहुक रिस्पॉन्स कॉपी किया है उसको हमें as a U R L add करना है हमारे गूगल की स्प्रेडशीट में। भला वो किस लिए, तो मैं बताता हूँ। तो हम जाएंगे यहाँ रिस्पॉन्सेज पे। रिस्पॉन्सेज पे जाने के बाद आप यहाँ देखेंगे स्प्रेडशीट का आइकन, तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम करेंगे क्रिएट। तो क्रिएट करते क्या होगा, एक दूसरी विंडो अपीयर हो जाएगी और इसके अंदर जो ये हमने फॉर्म की जो रिस्पॉन्सेज हैं उसकी स्प्रेडशीट क्रिएट हो जाएगी। ओके, और आप देख सकते हैं जो भी मैंने फील्ड्स वहाँ दिए जैसे first name, last name, email, totally ये फील्ड्स के साथ यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये जो स्प्रेडशीट है ये क्रिएट हो चुकी है। तो अब हमें करना क्या है, हमें इंटीग्रेशन सेटअप करना है। तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा एक्सटेंशंस को सिलेक्ट, यहाँ add ons, get add ons, get add ons को सिलेक्ट करते ही ये हमें लिया आएगा गूगल के वर्क प्लेस मार्केट प्लेस पे। तो हम सर्च करेंगे Pabbly Connect वेबहुक। ओके, तो Pabbly Connect वेबहुक पे इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ हम आएंगे और आपको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। लेकिन आप देख सकते हैं मैं इसको पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो मुझे इंस्टॉल करने की नीड नहीं है। मैं जाऊँगा पीछे और एक्सटेंशंस पे जाऊँगा और नीचे आपको मिल जाएगा मेरा Pabbly Connect वेबहुक करके। तो इसको हमें यहाँ सेलेक्ट करना है इनिशियल सेटअप। इनिशियल सेटअप पे हम क्लिक करते ही यहाँ पर हमें ये दो फील्ड्स देगा, जैसे कि वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। तो वेबहुक यूआरएल तो आप समझ सकते हैं कि वो यूआरएल जो हमने कॉपी किया था अभी हमारे Pabbly Connect के द्वारा, ये यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है। और ऐसा करने के बाद जो ट्रिगर कॉलम की ये बात कर रहा था, आप सोच रहे होंगे ट्रिगर कॉलम क्या है, तो मैं आपको बता दूं ट्रिगर कॉलम होता है हमारे स्प्रेडशीट का लास्ट फील्ड कॉलम। तो आप देख सकते हैं ये जो कॉलम स्टार्ट होते हैं ए टू टिल जेड, फिर ये फील्ड कहाँ तक है, टिल एफ, उसके आगे की फील्ड जो है ये फील्ड नहीं है। तो वो जो लास्ट फील्ड कॉलम है वो कहलाएगा हमारा ट्रिगर कॉलम। उसको हम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, हम करेंगे सबमिट। सबमिट पे क्लिक करने के बाद ये जो सेटअप है ये यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब हमें एक बार क्या करना पड़ेगा, एक्सटेंशन पे वापस जाके Pabbly Connect वेबहुक में सेंड ऑन इवेंट को चूज़ करना पड़ेगा। सेंड ऑन इवेंट इसलिए क्योंकि जब भी हम चाहते हैं फॉर्म रिस्पॉन्सेज यहाँ फिल हो, उसके ऐसे होते ही ये डिटेल्स कहाँ आएगी, हमारे गूगल की स्प्रेडशीट में आ जाएगी, राइट। और फिर ये जो रिस्पॉन्स है हम चाहते हैं हमारे Pabbly Connect तक पहुंच जाए, ताकि जिसकी मदद से हम इसको आगे फॉरवर्ड कर सकें। तो यहाँ पर हमने सेंड ऑन इवेंट सेलेक्ट करना मत भूलिएगा, नहीं तो ये Pabbly Connect तक कैप्चर नहीं होगा। फाइन, आप देख रहे हैं अभी तक वेट कर रहा है इस रिस्पॉन्स का। तो हम करते हैं क्या, इस फॉर्म को एक बार प्रीव्यू कर लेते हैं। प्रीव्यू करने के बाद ये डिटेल्स को हम फटाफट फिल कर देते हैं। ओके, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे विथ नाइन वन, ओके, क्योंकि हमें उनको WhatsApp पे मैसेज भेजना है तो हमें हमारे Pabbly Connect के WhatsApp के लिए नाइन वन से स्टार्ट किया हुआ नंबर चाहिए पड़ता है without the plus sign. Okay, तो ये यहाँ पर हमने लिख दिया है। अब मैं जैसे ही करूँगा इस फॉर्म को सबमिट तो होगा क्या है, ये जो डिटेल्स हैं ये पहुँच जाएगी पहले तो हमारे गूगल के स्प्रेडशीट में। ओके, और ऐसा होते ही वो रिस्पॉन्स चला जाएगा हमारे Pabbly Connect तक। ठीक है, तो मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पर ये फॉर्म सबमिट हो चुका है। अब आते हैं हमारी स्प्रेडशीट की ओर। अब देखिए तुरंत ये जो डेटा है यहाँ पर ऐड हो गया है। ओके, अब ये डेटा यहाँ तो आ गया है, क्या ये हमारे Pabbly Connect तक पहुँचा है? चलते हैं देखते हैं। तो देखिए आप, Pabbly Connect ने भी ये वेबहुक रिस्पॉन्स यहाँ पर कैप्चर कर लिया है। अब इसकी मदद से हम इनको एक अटैचमेंट भेज सकेंगे। तो उसके लिए हमारी जो एक्शन एप्लीकेशन है वो हमें चूज़ करनी पड़ेगी as a WhatsApp cloud API, और यहाँ जो हमारा एक्शन इवेंट होगा वो होगा सेंड टेम्पलेट मैसेज। वो क्यों, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ हम कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के लिए अगर आपने पहले कभी WhatsApp Cloud API का आपके Pabbly Connect के साथ कनेक्शन नहीं किया है तो आपको करना पड़ेगा ऐड न्यू कनेक्शन। उसके लिए आपको लगेगा token, phone number ID, WhatsApp business account ID. तो आप सोच रहे होंगे ये सारी डिटेल्स कहाँ से आएगी और ये आप कैसे फिल करेंगे। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, हमने हमारे चैनल पर एक वीडियो पहले ही क्रिएट कर रखा हुआ है और उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन का लिंक मैं आपको मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ दूंगा ताकि उसकी मदद से आप भी एक नया कनेक्शन कर सकें। लेकिन मैं पहले ही कनेक्शन स्टैब्लिश कर चुका हूं तो मैं जाऊंगा एज एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ, सेव पे क्लिक करूंगा और मेरा ऐसे होते ही यहाँ पर आप देखिए कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुका है और यहाँ पर इसने शुरू में मुझे दे दिया है एक टेम्पलेट नेम। ओके, तो आप सोच रहे होंगे टेम्पलेट नेम क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि मैंने WhatsApp के यहाँ पर एक मैसेज टेम्पलेट क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है कोर्स डिटेल्स। ओके, और वो प्रीव्यू होने पे ऐसा दिखाई देता है। तो आप सोच रहे होंगे कि ये मैसेज टेम्पलेट कहाँ से आया और ये मैंने कैसे क्रिएट किया है और आपको कहाँ क्रिएट करना है। तो मैं बता दूं उसके लिए भी हमने हमारे चैनल पे एक वीडियो क्रिएट कर रखा है और उस वीडियो का भी मैं लिंक आपको मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ ज़रूर दूंगा ताकि उसको देखते हुए आप भी अपना एक मैसेज टेम्पलेट क्रिएट कर सकें। तो आप मैसेज टेम्पलेट में देख रहे हैं मैंने एक डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर ऐड कर रखा है, तो मैं आपको वो डॉक्यूमेंट दिखा देता हूँ। ये रहा वो PHP कोर्स का डॉक्यूमेंट जिसके लिए जो भी हमारी लीड है उसने अप्लाई किया है, राइट। तो हम उसको ये डॉक्यूमेंट जो है उसके एज अ पीडीएफ उसके WhatsApp पे हम भेजना चाहते हैं, ठीक है। तो अब क्या करना है, यहाँ पर मैं आऊँगा और मैं सर्च करूँगा मेरे टेम्पलेट जिसका नाम था कोर्स डिटेल्स, राइट। यहाँ पर मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे टेम्पलेट्स थे। ऐसा होता है यहाँ पर ये जो टेम्पलेट आईडी है ये ऑटोमेटिकली फैच कर लेगा, लेकिन बाकी की जो डिटेल्स है वो हमको यहाँ पर खुद मैप करनी पड़ेगी। तो बात करते हैं हम किसकी, रेसिपिएंट मोबाइल नंबर की, वो हमें कहाँ से मिला, हमारे गूगल फॉर्म रिस्पॉन्सेज से। यहाँ वो सिलेक्ट कर लेते हैं। आगे बढ़ते हुए हमें यहाँ क्या करना है, हेडर डॉक्यूमेंट यूआरएल डालना है, ठीक है। जो हेडर डॉक्यूमेंट यूआरएल आप सोच रहे होंगे भला ये क्या है, तो जैसा मैंने आपको बताया था जो मैंने टेम्पलेट यहाँ क्रिएट कर रखा है उसमें यहाँ पर ये हेडर है, राइट। हेडर के अंदर ये डॉक्यूमेंट है जो मैंने क्रिएट किया है, राइट। अब इसका क्या लिंक चाहिए, तो वो लिंक मुझे कहाँ से मिलेगा, जो कि मैंने मेरी वर्डप्रेस वेबसाइट के अंदर क्रिएट किया था। ये रहा वो लिंक, इसको मैं सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आता हूँ मेरे Pabbly Connect पे और सिंपली यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट तो कर दिया है। अब ये बोल रहा है कि हेडर डॉक्यूमेंट का फाइल नेम क्या है, तो ये जो आप देख सकते हैं ये रहा उसका फाइल नेम। इसको सिंपली हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं मैनुअली, और पेस्ट करने के बाद आप देखिएगा आगे ये हमें कुछ फील्ड्स को फिल करने की बात कर रहा था। आप सोच रहे होंगे ये बॉडी फील्ड्स क्या है, तो मैं ये आपको बता दूं कि जो मैंने यहाँ पर बॉडी क्रिएट करी है मेरे मैसेज की, ये रही, उसके अंदर मैंने कुछ वेरिएबल्स भी ऐड करे हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टोटल तीन वेरिएबल्स मैंने ऐड किए हैं जो कि टाइम टू टाइम वेरीज होते रहेंगे मेरे हर फॉर्म के रिस्पॉन्स के साथ। तो अब यहाँ पर मुझे उन चीज़ों की मैपिंग करनी है। तो पहले बात करते हैं, ये कर रहा है हाई डैन डैश, मतलब किसी के नाम की बात कर रहा है। Then second, thank you for choosing dash for our website, कि जो कोर्स की बात हो रही है, जैसे यहाँ पर आपको दिखा रहा है ये जावा कोर्स। आगे बढ़ते हुए जो थर्ड फील्ड है वो कहती है you can visit our website. तो यहाँ पर वेबसाइट की बात होगी, तो जो वेबसाइट आप यूज़ कर रहे हैं उसका लिंक आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। तो चलते हैं बॉडी फील्ड वन। तो जैसे कि हमने अपने गूगल फॉर्म रिस्पॉन्स से रिसीव किया था, क्या name as a first name then last name, तो स्पेस देते हुए हम दोनों को मैप कर लेंगे। बात आती है बॉडी फील्ड टू की। अब यहाँ पर जो है हमारा नाम उस कोर्स का, तो वो मैंने जैसा अभी पहले कॉपी किया था P H P for beginners, वो मैं यहाँ पे मैनुअली ऐड कर देता हूँ। अब बात आती है बॉडी फील्ड थ्री की, तो ये वेबसाइट की बात कर रहा है, तो जो मेरी वेबसाइट है मैं तो वो डालूंगा Pabbly की, आप अपनी वेबसाइट यहाँ पे यूज़ कीजिएगा, pabbly डॉट कॉम। ओके, तो मैंने यहाँ सारी चीज़ों की मैपिंग कर दी है। मुझे करना क्या पड़ेगा, सिर्फ एक सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट। ऐसा करते ही ये जो WhatsApp नंबर है इस पर ये डॉक्यूमेंट पहुंच जाएगा with the template message. Okay, तो मैं आपको पहले कहाँ ले चलता हूँ, मेरे उस WhatsApp पे। तो ये रहा वो WhatsApp, और यहाँ देख सकते हैं करंट में कोई मैसेज है नहीं, राइट। पर मैं जैसे ही करूँगा एक सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट, तो मुझे वो मैसेज यहाँ रिसीव हो जाएगा, ठीक है। तो मैं चलता हूँ अपने Pabbly Connect की तरफ और करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट। तो मैंने सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट की है और ऐसे करते ही WhatsApp नंबर पे कह रहा है जो मैसेज है वो जा चुका है। तो हम चलते हैं कहाँ, WhatsApp की ओर।
तो हम आ गए इस WhatsApp पे और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने वो मैसेज रिसीव कर लिया है जो कि कहता है hi test dummy, thank you for choosing P H P for beginners, जो हमने कोर्स वहाँ पे डाला था। देन यहाँ पर वो वेबसाइट भी आ गई और साथ ही साथ ये पी एच पी फॉर बिगनर्स का जो पी डी एफ है वो भी यहाँ आ गया है। इसको अगर आप डाउनलोड करते हैं तो ये आपको सेव करने को बोलेगा, पी डी एफ फॉर्मेट में ये सेव भी यहाँ हो जाता है। डाउनलोड आपका कंप्लीट हो चुका है और ये एज इट इज़ दिखता है वैसा ही जैसा मैंने आपको यहाँ दिखाया था। फाइन, तो अब यहाँ पर हमारा जो ये automation है ये सक्सेसफुल ही हमने क्रिएट कर दिया है और ये रन भी हो रहा है। ये आपको मैं दिखाने के लिए क्या करूँगा, दोबारा एक बार ये जो हमारा गूगल फॉर्म है उसको फिल करूँगा और फिर आप देखिएगा कि ये नया रिस्पॉन्स होते ही हमारा कोई जो नया रिस्पॉन्स हमको मिलता है उसके होते ही क्या उसके भी WhatsApp पे ये मैसेज जा रहा है। तो अब मैं फिल कर देता हूँ उसको, इस बार कुछ चीज़ें उल्टी कर देता हूँ, टेस्ट डमी के नाम से करता हूँ मैं इसको, ईमेल डाल दूंगा इस बार मैं, then company name, fine, then contact number. तो कॉन्टैक्ट नंबर मुझे अनफॉर्चुनेटली वो ही रखना पड़ेगा, रीज़न वाइल मेरे पास अभी एक ही WhatsApp है जिसके द्वारा मैं आपको वो मैसेज दिखा सकता हूँ। ओके, तो अब मैं करूँगा सबमिट और सबमिट करते ही मुझे कहीं और नहीं जाना है, डायरेक्टली मैं जाऊँगा WhatsApp पे और मैं देख पाऊँगा वो कोर्स का डॉक्यूमेंट विद दी मैसेज। ये मैंने यहाँ सबमिट कर दिया है और मैं चलता हूँ कहाँ पे, उस WhatsApp की ओर। तो देखिए दोबारा हमने एक मैसेज रिसीव किया है जो कि है कितने तीन मिनट की डिफरेंस में जब तक मैंने वो फॉर्म फिल किया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बार जो डिटेल्स मैंने जैसे भरी है वैसे आया टेस्ट डमी के नाम से, और जो हमारा जो पी एच पी फॉर बिगनर्स है वो एज इट इज़ रहा क्योंकि वही हमारे कोर्स का नाम है, वेबसाइट भी आ गई एज इट इज़ ही रही, बट जो पी एच पी का जो ये है डॉक्यूमेंट है वो भी वैसा ही आ गया, राइट। तो कितना इजीली ये automation यहाँ क्रिएट कर लिया है हमने और उसकी मदद से हम इंस्टेंटली जो ये मैसेज है वो भी रिसीव कर पा रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप भी सेम automation क्रिएट करना चाह रहे हैं तो आपको उसके लिए करना क्या पड़ेगा, सिंपली आपको आपके डैशबोर्ड में आके क्रिएट वर्कफ्लो को सिलेक्ट करना पड़ेगा, वहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करनी पड़ेगी एज गूगल फॉर्म्स। यहाँ पर ट्रिगर इवेंट आपको मिलेगा न्यू रिस्पॉन्सेज रिसीव, फिर आपको आपका वेबहुक यूआरएल जो है वो कॉपी करना है और वो कहाँ पेस्ट करना है उसके लिए आपको पहले आपका गूगल फॉर्म्स में आकर एक फॉर्म क्रिएट करना पड़ेगा, जैसे मैंने किया है। वो फॉर्म क्रिएट करने के बाद आपको रिस्पॉन्सेज ऑप्शन में जाके ये स्प्रेडशीट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, उससे आपकी क्रिएट करनी है आपको आपकी गूगल की स्प्रेडशीट। यहाँ पर आपको एक्सटेंशंस ऑप्शन में आकर एड ऑन्स में, गेट एड ऑन्स में आके गूगल की वर्क प्लेस मार्केट प्लेस में Pabbly Connect का वेबहुक सर्च करना है, उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इनिशियल सेटअप में आके आपको वो वेबहुक यूआरएल पेस्ट करना है और सिलेक्ट करनी है आपकी जो ट्रिगर कॉलम है। उसके बाद आपको करना है क्या, उसको सेव कर देना है और उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है सेंड ऑन इवेंट्स को और उस फॉर्म को एक बार आपको फिल करना है। फॉर्म की फिल करते ही डिटेल्स यहाँ तो आ जाएगी, साथ ही साथ आपके Pabbly Connect में भी आ जाएगी, जैसे मेरी आ गई है, राइट।
आगे बढ़ते हैं, आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज करनी है एज WhatsApp Cloud API. वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है send template message as action event, connection करना है। कनेक्शन करने के बाद आपको मैपिंग करनी है डिटेल्स की, जैसे आपको टेम्पलेट मैसेज आपको सिलेक्ट करना है, बाकी चीज़ों की मैपिंग करने के बाद आपको करना है सेव सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट। और जैसे मैंने मेरे WhatsApp पे रिसीव कर लिया था वो डॉक्यूमेंट, आप भी रिसीव कर पाएंगे। एक और ख़ास बात कि मैं सेम, आ, जो भी वर्कफ्लो मैंने अभी क्रिएट करी है उस सेम वर्कफ्लो का लिंक मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ आपको दूंगा, ताकि उसका उपयोग करते हुए आप भी अपने अकाउंट में फ्रीली ये वर्कफ्लो को देख सकें और ऐसे ही वर्कफ्लो एक क्रिएट कर सकें।
तो था ना आसान, और ऐसे ही आसान automation के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल तो वो हमें बता दीजिए forum dot Pabbly dot com पे, और एक बार हमारी प्राइसिंग लिंक भी जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।